भाई हम शुरू करने जा रहे हैं अपना chapter 4 and that is carbon and its compounds. ठीक है, this is one of the most important chapter. Obviously बात है, फर्स्ट टर्म में तो आपके मेटल्स नॉन मेटल तक आ ही गया है, सेकंड टर्म में आपका यही है, बट आपके बोर्ड के एग्जाम्स हैं तो बोर्ड के एग्जाम में तो आपको पता है सारा ही सिलेबस आने वाला है। और ये बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग चैप्टर भी है, नए नए कॉन्सेप्ट आपको सीखने को मिलेंगे, मतलब पढ़ने में भी बहुत मजा आता है और टीचर को पढ़ाने में भी बहुत मजा आता है। ठीक है, बस आपको ध्यान से सुनने की जरूरत है, समझने की जरूरत है और घर पे जाके थोड़ी सी प्रैक्टिस की जरूरत है, ज्यादा प्रैक्टिस की भी जरूरत नहीं। शुरू करें? चलिए जी शुरू करते हैं। कार्बन के बारे में हमने ऑलरेडी काफी कुछ पढ़ा हुआ है, थोड़ी बहुत चीजें आज हम और सीख लेंगे। ठीक है, पहले आप ये समझिए कि जो केमिस्ट्री है, केमिस्ट्री जो है इसको टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। कौन कौन सी है? एक तो है जी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री और दूसरी है इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री। हमारे पास कितने एलिमेंट्स हैं इस वक्त? 118 के आसपास हमारे पास एलिमेंट्स हैं, 118 ही है वैसे। ठीक है, अब जब हमारे पास बहुत सारी चीजें हो जाती हैं तो उनको हमें डिवाइड करना पड़ता है, क्लासिफाई करना पड़ता है, जिससे हमारे लिए चीजें आसान हो जाए। जैसे कि आपके स्कूल में कई सारे बच्चे आते होंगे, 2000, 3000 या 4000 स्टूडेंट्स आते होंगे, लेकिन उनको डिवाइड किया गया है। जिनको बिल्कुल कुछ भी नहीं आता, जो रोते रहते हैं, उनको अलग क्लास में डाल दिया नर्सरी, जिनको थोड़ा बहुत आ गया वो केजी, और जिनको बहुत ज्यादा आ गया वो 10th, 11th, 12th। तो सबको एज के अकॉर्डिंग और नॉलेज के अकॉर्डिंग डिवाइड किया गया है। कुछ बच्चे तो स्कूल में बुढ़े हो जाते हैं, 18 साल के हो गए लेकिन 9th class में पढ़े वो बार बार फेल होते चले जा रहे हैं। तो सिर्फ एज के ऊपर डिपेंड नहीं करेगा, नॉलेज के ऊपर भी डिपेंड करेगा। क्या इतनी बात समझ में आ रही है? अब इसी तरीके से हमारे पास 118 एलिमेंट है जिनके बारे में हमें पढ़ना है। आपको क्या लगता है कितने एलिमेंट्स आएंगे ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में और कितने आएंगे इनऑर्गेनिक? आइडिया लगाओ, चलो बताओ बताओ।
सर ऑर्गेनिक में दो।
ऑर्गेनिक में 2 एलिमेंट्स आएंगे और इनऑर्गेनिक में 116। ये इस बच्चे का कहना है। कौन से हैं वो दो?
सर कार्बन और हाइड्रोजन।
Carbon and hydrogen. हाँ जी, और कोई बच्चा? Any guess?
बेटा 117 एलिमेंट्स आते हैं इनऑर्गेनिक, और सिर्फ एक जिसका नाम क्या है?
Carbon.
Carbon. The study of carbon compounds. ऐसा नहीं कि कार्बन के अलावा और कुछ प्रेजेंट ही नहीं होगा, कार्बन जिसके साथ रिएक्ट करेगा वो सारे कंपाउंड्स किसमें आ जाएंगे? ऑर्गेनिक। ठीक है, अब हमें जो मेजरली पढ़ना है वो हाइड्रोकार्बन्स के बारे में पढ़ना है। किसके बारे में पढ़ना है? हाइड्रोकार्बन्स, मतलब हाइड्रोजन एंड कार्बन। क्या अब आपको इंटरेस्टिंग नहीं लग रहा है कि यार केमिस्ट्री को टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया है? हमें हमारे हिसाब से होता तो भाई एक साइड में कितने आते हैं 60 और एक साइड में 58, आधे आधे बांट देते या 59 59 कर देते। लेकिन उन्होंने कैसे डिवाइड किया, एक इधर और 107। तो कुछ कुछ तो खास बात रही होगी कार्बन में, तभी हमें उसको डिवाइड करना पड़ा, और उसमें भी एक साइड रखा गया कार्बन और बाकी सारे एक side. Are you getting my point? तो अब थोड़ा इंटरेस्टिंग लग रहा है कि भाई कुछ तो है इसमें जादू। क्या आप वो जादू देखना चाहते हो क्या है? तो सबसे पहला क्वेश्चन आता है what is carbon. सबसे पहली बात, कार्बन is an element. जैसे हमारे पास ऑक्सीजन एक एलिमेंट है, हाइड्रोजन एक एलिमेंट है, वैसे ही कार्बन भी एक एलिमेंट है। जितनी भी लिविंग थिंग्स है, चाहे वो कोई प्लांट हो, एनिमल हो, बैक्टीरिया हो, वायरस हो, सब कुछ किससे मिलकर बनता है? कार्बन से। उसमें कार्बन तो 100% प्रेजेंट हो गई होगा। क्या इतनी बात समझ में आ रही है? तो जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं वो सभी में कार्बन जरूर प्रेजेंट होता है। और साथ के साथ हमने पढ़ा है कि भाई carbon is a non metal. हमने पढ़ा था metals, non metals and metalloids होते हैं। उसमें से कार्बन पहली बात तो एक एलिमेंट है और दूसरा साथ के साथ ये एक नॉन मेटल है। इसका एटॉमिक नंबर कितना है? 6। एटॉमिक नंबर कितना है? 6। और इसका सिंबल क्या है? C। इसका एटॉमिक नंबर है जी 6। इसका एटॉमिक मास कितना होता है? एटॉमिक मास या मास नंबर 12 U। इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होती है?
2 4
इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होती है 2, 4। इसके पास वैलेंसी कितनी होती है? वैलेंस इलेक्ट्रॉन भी 4 होते हैं और वैलेंसी भी 4 होती है।
4
ठीक है, ये सारी की सारी खास बात है। भाई अब ये कार्बन कहां प्रेजेंट है? मेरी बॉडी के अंदर भी प्रेजेंट है, आपके अंदर भी, और जितनी भी लिविंग थिंग्स है उन सभी में कार्बन प्रेजेंट है। क्या कोई नॉन लिविंग थिंग्स भी है जिसमें कार्बन प्रेजेंट है? हाँ जी बिल्कुल प्रेजेंट है। जैसे कि आपका डायमंड, जैसे कि आपका कोल हो गया, डायमंड हो गया, ग्रेफाइट हो गया, ये सारी की सारी चीजें किससे मिलकर बनी है? कार्बन से।
डायमंड तो सिर्फ और सिर्फ कार्बन से ही मिलकर बना है, उसमें और कुछ प्रेजेंट ही नहीं है, ना ऑक्सीजन, ना नाइट्रोजन, ना क्लोरीन, ना फ्लोरीन, कुछ भी नहीं है, सिर्फ और सिर्फ carbon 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 carbon. Graphite is also made up of carbon only. ये जो ब्लैक ब्लैक आपको पार्ट नजर आ रहा है ना पेंसिल का, बाहर वाले, मैं वुड की बात नहीं कर रहा हूं, मैं बाहर जो पेंट हो रखा उसकी बात नहीं कर रहा हूं, अंदर जो अंदर ग्रेफाइट है वो सिर्फ और सिर्फ कार्बन से मिलकर बनी, दूसरा कोई एलिमेंट प्रेजेंट ही नहीं, एटम भी प्रेजेंट नहीं किसी का। क्या इतनी बात समझ में आ रही है? तो ये what is carbon कोई आज के बाद आपसे पूछेगा तो जी सबसे पहले वो बोलोगे carbon is an element, it is a non metal, the symbol of carbon is C, atomic number of carbon is 6, atomic mass is 12 U, electronic configuration 2,4, और इसकी वैलेंसी कितनी होती है? जिसकी वैलेंसी 4 हो या जिसकी आउटर मोस्ट शेल में 4 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उसको टेट्रावेलेंट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? टेट्रा। तो इसका मतलब यह है कि कार्बन क्या है? टेट्रावेलेंट है। टेट्रा का मतलब होता है 4, 4 वैलेंसी। क्या इतनी बात समझ में आ रही है? अब जरा देखिए, the name carbon is derived from Latin word carbon which means coal. तो कार्बन का नाम कहां से निकाला गया भाई? जब कोई भी चीज की डिस्कवरी होती है तो उसका नाम रखा जाता है ना, तो लैटिन वर्ड में जो कोल का नाम था वो कार्बन, तो वहीं से कार्बन निकाला गया। क्या इतनी बात समझ में आ रही है? The amount of carbon present in earth crust and atmosphere is very less. आपको पता है सबसे ज्यादा जो प्रेजेंट है हमारे एटमॉस्फेयर में वो क्या प्रेजेंट है? ऑक्सीजन एंड कार्बन डाइऑक्साइड। बाकी सारी जो गैसेस है वो बहुत कम परसेंटेज में प्रेजेंट है, ठीक है। देखिए जरा, अर्थ क्रस्ट में ओनली 0.2%, 0.02% प्रेजेंट है carbon in the form of carbonates, coal, petroleum, natural gas etcetera. इनमें हर सभी में आपको पता है कार्बन प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो 0.02% तो यहां पर प्रेजेंट हो गया। एटमॉस्फेयर में कितना कार्बन प्रेजेंट है? 0.03%, जो कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस में कार्बन प्रेजेंट है, ठीक है। इसके बाद all living things, plants and animals are made up of carbon compounds called organic compounds, ठीक है। A large number of Things which are used in our daily life are made up of carbon. ज्यादातर जो आप आसपास में चीजें यूज कर रहे हो वो किससे मिलकर बनती है? कार्बन से। जैसे कि यहाँ बेंचेस बैठे हुए वुड से बनी है तो वो कार्बन है। मेरे ये जो फैब्रिक बना है वो किससे मिलकर बना है? कार्बन से। क्या बात समझ में आ रही है? तो पेंसिल यूज करते हो उसमें भी कार्बन है। तो आसपास में जितनी भी ये डोर है उसमें भी कार्बन प्रेजेंट है। आसपास में बहुत सारी चीजें आप डेली लाइफ में कार्बन से ही बनी हुई यूज करते हो। अब एक बात बताओ भाई, किसी भी चीज में कार्बन प्रेजेंट है या नहीं प्रेजेंट है ये कैसे पता चलेगा? उसके लिए टेस्ट करना होता है। जैसे कि आपने लाइम वाटर सुना होगा, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का कॉमन नेम क्या है? Lime water. Lime water में से अगर किसी सब्सटेंस को पास किया जाए और उसमें कार्बन प्रेजेंट है तो वो मिल्की कलर में चेंज हो जाता है। किसमें चेंज हो जाता है? मिल्की कलर में। और वो जो मिल्की कलर है वो ये शो कर रहा है कि उसमें कार्बन प्रेजेंट है। जैसे कि आप क्या कीजिए, लाइम वाटर लीजिए और उसमें पाइप डालकर हवा फूकिए। आपको पता है आपके जब आप एक्सहेल करते हो तो कौन सी गैस रिलीज होती है? Carbon dioxide. तो जब आप उसमें फूंक मारोगे आप देखोगे जो लाइम वाटर है या कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है वो मिल्की कलर में चेंज हो गया। इससे ये पता चल रहा है कि भाई हमारे जो गैस रिलीज हो रही है मुंह से वो क्या है? कार्बन डाइऑक्साइड है, उसमें कार्बन प्रेजेंट है। ठीक है। To test a compound containing carbon, burn in the presence of oxygen of air and pass the gas from form through the lime water. Basically वो कह रहे हैं कि कार्बन को ऑक्सीजन की प्रेजेंस में बर्न कीजिए तो कार्बन डाइऑक्साइड बन जाएगी, उस गैस को क्या कीजिए, पास कर दीजिए लाइम वाटर से। ठीक है। If the lime water turns milky, तो जो मिल्की बनेगा वो बेसिकली क्या हो जाएगा? कैल्शियम कार्बोनेट बनेगा। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड तो ऑलरेडी प्रेजेंट है, तो कैल्शियम भी वहीं से आ जाएगा, हाइड्रोजन भी वहीं से आ जाएगा, ऑक्सीजन भी वहीं से आ जाएगा, ऑक्सीजन वहां से आ जाएगा। कार्बन कहां से निकलेगा? जो हम गैस उसमें प्रोवाइड करेंगे वो। Then the compound contains carbon. So basically हुआ क्या, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड तो हमारा क्या है? Lime water. Carbon dioxide gas आप बाहर से उसमें ब्लो करोगे या फिर रिलीज करवाओगे कहीं से, तो ये दोनों आपस में रिएक्ट करेंगे तो कैल्शियम कार्बोनेट बनाएंगे और हाइड्रोजन मतलब वाटर, H2O बनेगा मतलब वाटर। तो ये जो कैल्शियम कार्बोनेट है इसकी वजह से ही जो लाइम वाटर है वो मिल्की कलर में चेंज हो जाता है। क्या इतनी बात समझ में आ रही है? अगर ऐसा है तो समझ जाइए कि उस कंपाउंड के अंदर क्या प्रेजेंट है, कार्बन प्रेजेंट है। और अगर मिल्की में चेंज नहीं होता है तो कार्बन प्रेजेंट नहीं है। समझ गए?
आगे बढ़ते हैं, अब हम पढ़ेंगे जी टाइप्स ऑफ केमिकल बॉन्ड्स। ठीक है, हमने वैसे भी पढ़े हुए, मेटल्स नॉन मेटल में भी पढ़े हैं, लेकिन यहां पर भी पढ़ेंगे। जो बॉन्ड्स होते हैं वो दो तरीके के होते हैं, एक होता है आयनिक बॉन्ड और दूसरा होता है कोवेलेंट बॉन्ड। आयनिक बॉन्ड तब बनता है जब इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर होता है, पॉजिटिव चार्ज और negative charge, negatively charge particles और पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल, मतलब एनायन और कैटायंस आपस में रिएक्ट करते हैं, या फिर हम ये कहें कि ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन। ठीक है, और कोवेलेंट बॉन्ड बनते हैं जब शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन, ना ही वो ट्रांसफर करेगा ना ही गेन करेगा, वो क्या करेंगे, शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। ऐसे बॉन्ड को बोला जाता है कोवेलेंट बॉन्ड। अब कोवेलेंट बॉन्ड्स में भी हम टाइप्स ऑफ बॉन्ड्स पढ़ेंगे, single bond, double bond and triple bond, जो आप लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हो। ठीक है, एक बार और देखेंगे और वो भी कार्बन की फॉर्म में, जरा ध्यान दीजिएगा। Everybody pay your attention here. There are two types of chemical bonds. कौन कौन से? पहला है आयनिक बॉन्ड, जहां पर आयंस फॉर्म, ठीक है, और दूसरा है कोवेलेंट बॉन्ड। पहले आयनिक बॉन्ड की बात करें। Ionic bond are produced when electrons are transferred from atoms of one element to the atoms of another element, producing positive and negative charge. जैसे कि आपको पता ही है, यह है आपका सोडियम जिसकी आउटर मोस्ट शेल में 1 इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होता है। मान लीजिए ये रिएक्ट करता है किसके साथ, क्लोरीन के साथ। क्लोरीन के आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होते हैं, 1 2 3 4 5 6 7। पता ही है भाई, ये बात पता होनी चाहिए अब तक। तो ये अपना इलेक्ट्रॉन क्या करता है, इसको ट्रांसफर कर देता है। ऐसा करने के बाद क्योंकि इसने इसको इलेक्ट्रॉन दे दिया है तो ये हो जाता है पॉजिटिवली चार्ज। क्या इतनी बात समझ में आ रही है? और क्लोरीन के ऊपर, क्लोरीन के पास क्या हुआ, एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा आ गया, और ये जो एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन है ये किसका है, सोडियम का। जब ऐसा होगा तो क्लोरीन के ऊपर आ जाएगा नेगेटिव चार्ज। अब इतना कॉम्प्लिकेटेड कौन लिखे, इसको शॉर्ट में लिखते हैं NaCl, क्योंकि एक पॉजिटिव चार्ज एक नेगेटिव चार्ज आपस में क्या कर जाते हैं, कैंसिल आउट, और न्यूट्रल कंपाउंड फॉर्म होता है। लेकिन ये जो बॉन्ड फॉर्म हुआ ये ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन की वजह से फॉर्म हुआ, आयंस फॉर्म होने के बाद फॉर्म हुआ, इसीलिए इसको आयनिक बॉन्ड कहा जाता है। क्या इतनी बात समझ में आ रही है? इसके बाद हम देखेंगे आयनिक बॉन्ड के बारे में हमें ज्यादा पढ़ना भी नहीं, हमारा जो टॉपिक है वो है कार्बन, और कार्बन बनाता है जी कोवेलेंट बॉन्ड्स। ठीक है, कोवेलेंट बॉन्ड्स के बारे में ज्यादा देखेंगे।
अब आ जाइए जी कोवेलेंट बॉन्ड्स। मैंने आपको बताया था इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हमने देखी थी, फिर हमने देखा था वैलेंस इलेक्ट्रॉन। थोड़ा सा शॉर्ट में समझा देता हूँ, ये टॉपिक प्रीवियस चैप्टर्स का है लेकिन फिर भी समझा देता हूँ। अगर आउटर मोस्ट शेल में 1 2 3 4 5 6 7 या 8 इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट हैं तो उसकी वैलेंसी क्या हो जाती है? आपको पता है अगर आउटर मोस्ट शेल में 1 इलेक्ट्रॉन है तो वो ट्रांसफर कर देता है, तो इसकी वैलेंसी 1, इसकी 2, इसकी 3। जिसकी आउटर मोस्ट शेल में 4 इलेक्ट्रॉन्स है तो 8 में से 4 माइनस करोगे तो 4 आ जाएगा। फिर यहां पे कैसे मिलेगा, 8 माइनस 5, इसकी वैलेंसी 3, इसकी 2, इसकी 1 और इसकी 0। जिसकी आउटर मोस्ट शेल में 4 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो इलेक्ट्रॉन ना ही गेन करते हैं और ना ही लूज करते हैं, वो हमेशा क्या करते हैं, शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स करते हैं और कोवेलेंट बॉन्ड्स बनाते हैं। कोवेलेंट बॉन्ड्स हमेशा कौन बनाएंगे, नॉन मेटल्स बनाते हैं। जो मेटल्स हैं वो हमेशा आयनिक बॉन्ड्स बनाते हैं, जो नॉन मेटल्स हैं वो कोवेलेंट बॉन्ड्स भी बनाते हैं और आयनिक बॉन्ड्स भी बनाते हैं। जैसे भी हमने पीछे देखा chlorine, chlorine is a non metal, लेकिन वो आयनिक बॉन्ड बना रहा है। लेकिन जब दो नॉन मेटल्स के बीच में बनेगा बॉन्ड तो वो हमेशा कैसा होगा, कोवेलेंट बॉन्ड होगा। ठीक है, पानी पी सकता हूं भाई मैं? ठीक है जी। तो जरा ये पढ़ो, covalent bonds are formed by the equal sharing of electrons from both the atoms. जैसे एग्जांपल के तौर पे देखते हैं, ये एक हाइड्रोजन है, इसका एटॉमिक नंबर कितना है 1, और इसकी आउटर मोस्ट शेल में भी कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे और इसे जरूरत कितनी है भाई, फर्स्ट शेल में 2 इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं, हाइड्रोजन के पास एक है, अगर एक और आ जाए कसम से मजा आ जाएगा इसको, क्योंकि ये क्या हो जाएगा, स्टेबल। तो भाई अब ये एक इलेक्ट्रॉन ढूंढ रहा है, कोई दे दो भाई, कोई दे दो, नहीं दे रहा है कोई, तो भाई एक और इसके पास हाइड्रोजन आएगा, या तो बुरा मत मानना भाई, देख मेरे पास भी एक हाइड्रोजन की कमी है, सॉरी इलेक्ट्रॉन की कमी है, तेरे पास भी, क्यों ना हम ऐसा करते हैं कि शेयरिंग कर लेते हैं। इस चीज को आप ऐसा समझिए कि कोई मान लीजिए 10 लाख रुपीस का बिजनेस स्टार्ट करना है, आपके पास 5 लाख रुपीस है और मेरे पास भी 5 लाख। अब दो तरीके हैं, या तो हम अपने ईगो लेके बैठे रहे कि भाई मैं तो अलग ही शुरू करूंगा, और आप भी अपनी ईगो लेके बैठे रहो, कोई बात नहीं, बिजनेस चाहे ना हो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन करूंगा तो मैं सेपरेटली ही। दूसरा ये भी हो सकता है भाई म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग हो जाए, समझदार लोग होते हैं, बैठते कि भाई ऐसा है, लड़ाई झगड़ा करना नहीं है हमें, हमें एक दूसरे को चीट करना नहीं है, हम क्या करेंगे, पार्टनरशिप कर लेंगे, शेयरिंग ऑफ। जब शेयरिंग करोगे तो एक बिजनेस स्टार्ट होगा 10 लाख रुपीस का, तो मैं कितने का ऑनर हूं, 10 लाख रुपीस का, क्योंकि बिजनेस तो दोनों का इक्वली हक है ना। ऐसे ही यहां पर ऐसा ही सेम होगा, यहां पर ये कहेगा ठीक है भाई मैंने तेरा इलेक्ट्रॉन शेयर कर लिया, अब इसके पास कितने इलेक्ट्रॉन्स हो गए, 2 इलेक्ट्रॉन्स। इस वाले हाइड्रोजन के पास भी कितने हो गए? अब ये दोनों आपस में मिलजुल के रहेंगे या नहीं रहेंगे? बिल्कुल रहेंगे। तो ये दो हाइड्रोजन आज से मिलजुल कर रहेंगे। जैसे कि हमने अगर 10 लाख रुपए को बिजनेस स्टार्ट कर लिया तो हम मिलजुल के रहेंगे, लड़ाई झगड़ा थोड़ी ना करेंगे। समझ रहे हो ना बात को? यहां पर जो है वो एक बॉन्ड बन गया। ये जो बॉन्ड है कोई चार्ज डेवलप नहीं हुआ, लेकिन बॉन्ड बन गया। ऐसे बॉन्ड को हम क्या बोलते हैं? कोवेलेंट। अगर आप देखें इस वाले हाइड्रोजन ने भी 1 इलेक्ट्रॉन शेयर किया और इस वाले हाइड्रोजन ने भी 1 इलेक्ट्रॉन शेयर किया, तो दोनों ही atoms equally number of electrons share कर रहे हैं। क्या इतनी बात समझ में आ रही है? इसी 10 लाख के बिजनेस को जरा हम एक और एग्जांपल समझते हैं। मान लीजिए मेरे पास 20 लाख रुपीस है, मान लीजिए थोड़ी देर के लिए, है तो नहीं, मान लो, मानने में क्या जा रहा है। मान लीजिए मेरे पास 20 लाख रुपीस है और आपके पास 5 लाख रुपीस है। अब बताओ मैं आपके साथ बिजनेस पार्टनरशिप में करूंगा या नहीं करूंगा? आप बोलोगे नहीं। अब यहां पर रिक्वायरमेंट की भी तो जरूरत हो सकती है। हो सकता है मेरे बिजनेस के लिए आप बहुत बेनिफिशियल हो, आपके जुड़ते ही मेरा बिजनेस बहुत हाई जंप कर सकता है। रुपए तो मेरे पास 20 लाख है, 10 लाख की सिर्फ जरूरत है, लेकिन मैं तब भी आपसे 5 लाख रुपए की शेयरिंग कर सकता हूं जब मुझे आपसे कुछ फायदा हो तब। क्या इतनी बात समझ में आ रही है? तो मैं अपने 15 लाख साइड में कर दूंगा, उनकी मुझे जरूरत नहीं है। मैं शेयरिंग कितनी करूंगा? 5 लाख। मैं कहूंगा भाई ऐसा है मेरे पास जो मेरी नेटवर्थ है वो 20 लाख रुपीज है, 15 लाख से तेरा कोई लेना देना नहीं है, 5 लाख का तो मेरे हाथ से मालिक है। क्या इतनी बात समझ में आ रही है? इस चीज को आप ऐसे समझिए, इस चीज को आप ऐसे समझिए कि <clears throat> जैसे कि क्लोरीन और किसको HCl की बात करते हैं। क्लोरीन के आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं? 7। कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं? 7। ठीक है, तो भाई ये मान लीजिए ये है 1 2 3 4 5 6 7। और हाइड्रोजन के आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं? 1। अब एक बात बताओ, मुझे एक ही से एक इलेक्ट्रॉन की जरूरत है, ये स्टेबल हो जाएगा। इसके पास ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स है, इसके पास कम है, लेकिन तब भी ये शेयरिंग करेगा। क्यों करेगा? वो कहेगा भाई ऐसा है, देख मेरी बात ध्यान से सुन, तुझे इन वाले इलेक्ट्रॉन से कोई लेना देना नहीं है। जैसे मैंने 20 लाख में से 15 को साइड में कर दिया, मैं कहूंगा तेरा लेना देना सिर्फ इस एक इलेक्ट्रॉन से, इससे हम दोनों का फायदा होगा। वो कहेगा कैसे? भाई देख, इस वाले इलेक्ट्रॉन को अगर तूने शेयर कर दिया तो मेरे पास 8 इलेक्ट्रॉन्स आ जाएंगे, मैं हो जाऊंगा जी स्टेबल। और तुझे भी चाहिए 2 इलेक्ट्रॉन्स, ये तू जब शेयर करेगा तो तेरा भी फायदा, हम दोनों आपस में मिलजुल के रहेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इस तरीके से बनाते हैं HCl। क्या इतनी बात समझ में आ रही है? तो यहां पर आयनिक बॉन्ड्स नहीं बन रहे हैं, यहां पर क्या हो रही है? Sharing of electrons. और ऐसे जब बॉन्ड बनते हैं तो उसको क्या बोलते हैं?
ये जो बॉन्ड बना उसमें equal number of electron share हुए, 1 इलेक्ट्रॉन क्लोरीन ने शेयर किया और 1 इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन ने। बात समझ में आ रही है? क्लियर है? Carbon forms covalent bond. पीछे हमने कोवेलेंट बॉन्ड्स के बारे में पढ़ा, लेकिन अब हम ये पढ़ रहे हैं कि कार्बन जो है वो सिर्फ और सिर्फ कोवेलेंट बॉन्ड्स ही बनाता है, उसे और कोई आयनिक बॉन्ड से कोई लेना देना है ही नहीं। कार्बन जहां पर भी प्रेजेंट है, जैसे कि अगर मैं बात करूं, बाकी नॉन मेटल्स आयनिक बॉन्ड भी बना लेते हैं जरूरत के हिसाब से और कोवेलेंट भी बॉन्ड बना लेते हैं, लेकिन जो कार्बन है वो कभी भी आयनिक बॉन्ड नहीं बनाएगा, हमेशा क्या बनाएगा? कोवेलेंट बॉन्ड। ठीक है, अब कोवेलेंट बॉन्ड्स मतलब शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन करेगा ये। कोवेलेंट बॉन्ड में भी हम टाइप्स ऑफ बॉन्ड्स देखेंगे। पहले तो जरा डेफिनेशन देखिए, the chemical bond formed by sharing of electrons between two atoms is known as covalent bond. जब शेयरिंग करके बनता है। कोवेलेंट बॉन्ड भी 3 टाइप्स के हैं, सिंगल बॉन्ड, डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड। जरा ध्यान देना, अगर कार्बन कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड भी हो सकता है, कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड भी हो सकता है, कार्बन कार्बन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड भी हो सकता है। ये बॉन्ड किसी और के साथ भी हो सकता है, जैसे कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में सिंगल बॉन्ड है, कार्बन और ऑक्सीजन के बाद साथ में डबल बॉन्ड है, कार्बन और नाइट्रोजन के साथ में ट्रिपल बॉन्ड है। ठीक है, तो ये किसी और के साथ भी बना सकते हैं और ये आपस में भी सिंगल बॉन्ड, डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड बना सकता है। ठीक है, अब पहला एग्जांपल लेते हैं, सिंगल बॉन्ड की बात करते हैं। सिंगल बॉन्ड कब बनेगा, जरा ध्यान दीजिएगा। एक बॉन्ड तब बनेगा जब 2 इलेक्ट्रॉन शेयर करते हैं, जैसे कि ये हाइड्रोजन और ये हाइड्रोजन है, ये आपस में रिएक्ट कर गए और इन दोनों के बीच में जो बॉन्ड बना वो सिंगल बॉन्ड बना। तो एक सिंगल बॉन्ड में कितने इलेक्ट्रॉन शेयर होते हैं? 2 इलेक्ट्रॉन्स। इसका मतलब यह है कि 1 covalent bond contains 2 electrons. Is that clear? अगर 4 कोवेलेंट बॉन्ड्स बने तो टोटल इलेक्ट्रॉन्स कितने हो गए? 8, डबल। एक बॉन्ड में 2 इलेक्ट्रॉन्स हैं तो 4 बॉन्ड्स में कितने हो गए? कई बार वो आपसे नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स पूछते हैं, सारे बॉन्ड्स गिनोगे और उसको 2 से मल्टीप्लाई कर दोगे, आपका आंसर आ जाएगा। समझ आ रही बात या नहीं? अच्छा, जैसे ऑक्सीजन ऑक्सीजन आपस में डबल बॉन्ड बनाते हैं, ये वाला ऑक्सीजन भी 2 इलेक्ट्रॉन शेयर कर रहा है और ये वाला भी। अगर आपसे पूछे भाई नंबर ऑफ कोवेलेंट बताओ, सर 2 कोवेलेंट बॉन्ड्स हैं। नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बताओ, एक कोवेलेंट बॉन्ड में 2 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं तो सर 2 बॉन्ड्स में 4 इलेक्ट्रॉन्स हो गए। बताइए बात समझ में आ रही नहीं यार?
तो इसका मतलब यह है, a single covalent bond is formed by the sharing of one pair, एक सिंगल बॉन्ड बनाने के लिए one pair of electron share होंगे, और जितने भी बॉन्ड्स बनेंगे उसमें से हाफ होंगे, हाफ इधर के होंगे, हाफ इलेक्ट्रॉन्स इस वाले एटम के होंगे और हाफ इलेक्ट्रॉन्स उस वाले। Of electrons between two atoms. A single covalent bond is formed by sharing of two electrons between the atoms. Each atom contribute one electron for sharing. हर एक एटम एक एक इलेक्ट्रॉन शेयर करेगा। इसके बहुत सारे एग्जांपल्स हैं, जैसे कि आप ऐसा समझिए, जैसे कि यह ऑक्सीजन है और ये हाइड्रोजन लगा हुआ और ये हाइड्रोजन लगा हुआ, तो ये कैसे बॉन्ड बन रहे हैं? कोवेलेंट बॉन्ड्स बन रहे हैं। यहां पर नंबर ऑफ कोवेलेंट बॉन्ड्स कितने हैं? 2, और इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं?
2
Number of electron shared by oxygen कितने हैं यहां पर? ऑक्सीजन कितने इलेक्ट्रॉन शेयर कर रहे हैं?
2
2। भाई यहां पर एक इलेक्ट्रॉन, यहां पर एक इलेक्ट्रॉन, यहां पर एक इलेक्ट्रॉन, यहां पर एक इलेक्ट्रॉन, यहां ऑक्सीजन कितने शेयर कर रहा है?
2
ध्यान से सुनना क्वेश्चन को। Number of electron shared by each hydrogen 1, number of electron shared by hydrogens, तब यहां पर कंफ्यूजन क्रिएट हो जाती है।
1 2
वो number of electron shared by each hydrogen बोलेंगे, आप देखोगे जल्दबाजी में गलती कर दोगे तो ऑक्सीजन के पास 2 है, हाइड्रोजन के पास 2 है, इस केस में एक आए। और number of electron shared by hydrogens पूछा जाएगा तो 2। क्या इतनी बात समझ में आ रही है? एग्जाम्पल जरा देखिए क्लोरीन का। क्लोरीन का पहली बात तो ये कोवेलेंट बॉन्ड बनाने से होगा क्या, इनकी जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है वो इनर्टनेस के बराबर हो जाती है, तो ये स्टेबल हो जाते हैं। इनर्ट गैस की जो कॉन्फ़िगरेशन होती है वो वाली कॉन्फ़िगरेशन ये अचीव कर लेते हैं। आउटर मोस्ट शेल में 4 इलेक्ट्रॉन्स या 8 इलेक्ट्रॉन, मतलब 2 इलेक्ट्रॉन्स या 8 इलेक्ट्रॉन्स आ जाते हैं। अब जरा ध्यान दीजिए, क्लोरीन, ये क्लोरीन है, ये क्लोरीन है, ठीक है जी। इसके पास 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7, इसके पास भी 1 2 3 4 5 6 7। ये दोनों इंतजार में थे कि भाई कोई आए और एक इलेक्ट्रॉन दे दे, कोई एक आए एक इलेक्ट्रॉन दे दे, कोई एक आए। कुछ लोग होते हैं ना इंतजार करते रहते हैं चीजों का कि भाई अपने आप हो जाए, अपने आप हो जाए। लेकिन ये दोनों निकले समझदार, इन्होंने कहा भाई एक दूसरे का क्यों इंतजार करना, किसी और का क्यों इंतजार करना, क्यों ना हम मिलजुल के रह लेते हैं, शेयरिंग कर लेते हैं। इसने कहा ठीक है, उससे क्या फायदा होगा? इसने कहा देख मैं तेरे एक इलेक्ट्रॉन के साथ शेयरिंग करूंगा, मुझे बाकी तेरे इलेक्ट्रॉन से कोई लेना देना नहीं।
इसने कहा बहुत बढ़िया बात है, बस एक इलेक्ट्रॉन शेयर करना है। ऐसा करने से क्या होगा, इसने कहा देख मेरे पास अब कितने इलेक्ट्रॉन्स हो गए, एक, मैं हो गया स्टेबल। वो कहेगा मेरा क्या फायदा है, कहेगा भाई तू भी कर ले, तुझे क्या दिक्कत, तू भी मेरे एक इलेक्ट्रॉन के साथ शेयर कर ले। क्या बात समझ में आ रही है? ऐसा करने से इसके पास भी 8 इलेक्ट्रॉन्स आ गए और इसके पास भी। अब ऐसे लिखोगे, इसको लुईस डॉट स्ट्रक्चर बोला जाता है। क्या बोलते हैं? Lewis dot structure. अगर क्वेश्चन में कहीं पर लिख कर आ जाए तो समझ जाना लुईस डॉट स्ट्रक्चर लिखेंगे, लुईस डॉट स्ट्रक्चर। स्पेलिंग देख लेना अगर थोड़ी बहुत गड़बड़ हो गई हो तो, वैसे तो यही है लुईस डॉट स्ट्रक्चर, ठीक है। ऐसा करने से क्या होगा जरा देखो, कार्बन कार्बन सॉरी दो क्लोरीन आपस में रिएक्ट कर गए और क्लोरीन बना दिया। इसी चीज को ऐसे लिखा जा सकता है, क्लोरीन। ये है लुईस डॉट स्ट्रक्चर, ये है इसका स्ट्रक्चर फॉर्मूला, लिख देता हूं मैं, बाद में कंफ्यूजन होगी। ये है आपका लुईस डॉट स्ट्रक्चर, ये है आपका स्ट्रक्चर फॉर्मूला, स्ट्रक्चर फॉर्मूला। और इसी चीज को एक और तरीके से लिखा जा सकता है Cl2, इसको बोलते हैं केमिकल फॉर्मूला या मॉलिक्यूलर फॉर्मूला, ठीक है। क्या बोलते हैं इसको? केमिकल फॉर्मूला या फिर मॉलिक्यूलर फॉर्मूला। क्या तीनों चीजों में डिफरेंस नजर आ रहा है? अगर इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग शो कर रहे हैं तो लुईस डॉट स्ट्रक्चर, अगर ऐसे बॉन्ड शो कर रहे हैं तो स्ट्रक्चर फॉर्मूला, और अगर डायरेक्टली फॉर्मूला लिख रहे हैं तो केमिकल फॉर्मूला या फिर मॉलिक्यूलर फॉर्मूला। इजी। इसके कुछ और एग्जांपल्स देख लेते हैं, जैसे कि ये देखिए इंपॉर्टेंट चीज मीथेन, इसका बहुत आगे यूज होने वाला है। मीथेन यहां से याद भी कर लीजिए, CH4 का क्या मतलब है? मीथेन, मीथेन गैस आपको पता ही है, ठीक है। किस तरीके से ये सिंगल बॉन्ड बनाता है जरा ध्यान दीजिएगा। मैंने लिया एक कार्बन, कार्बन क्या है? टेट्रावेलेंट, इसकी वैलेंसी कितनी है? 4, 1 2 3 4, ठीक है। ये एक साथ में कितने बॉन्ड बना सकता है? 4। ऐसे समझ लो इसके 4 हाथ हैं, 2 इधर और 2 आगे पीछे, ऐसे एक साथ 4 लोगों को पकड़ सकता है ये। अब ये कार्बन है, इसकी आउटर मोस्ट शेल में 1 2 3 4 आउटर मोस्ट शेल वाले लिखे जाते हैं। ये है एक हाइड्रोजन एक इलेक्ट्रॉन के साथ, ये है एक हाइड्रोजन एक इलेक्ट्रॉन के साथ, ये है एक हाइड्रोजन 1 इलेक्ट्रॉन के साथ। हाइड्रोजन के पास आपको पता ही है एक एक इलेक्ट्रॉन होते हैं। भाई ये वाला हाइड्रोजन वेट कर रहा था कि कोई एक इलेक्ट्रॉन मुझे दे दे आके मैं स्टेबल हो जाऊं, बाकी सारे भी इंतजार कर रहे थे, और ये कार्बन इंतजार कर रहा था किसी ऐसे इंसान का जो आकर मुझे 4 इलेक्ट्रॉन्स दे दे या शेयरिंग कर ले, क्योंकि ये देगा तो है नहीं, अपने 4 इलेक्ट्रॉन्स किसी को नहीं देता, ठीक है। तो भाई इस इंतजार में बैठे बैठे इन पर बुढ़ापा आने लगा, और इनका भाई समझदारी ऐसी कि भाई इस कार्बन ने कहा तू ऐसा कर, मेरा एक इलेक्ट्रॉन के साथ तू शेयरिंग कर ले, तेरा भला हो जाए, तू स्टेबल हो जाएगा। इसने कहा यार सही बात है, एक इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग कर ले, मैं क्या हो जाऊंगा स्टेबल। इसने कहा सर मेरे साथ क्या बुराई है? उसने कहा बुरा मत मान, ये ले तू भी शेयरिंग कर। इसने कहा सर मैं भी कर लूं क्या? भाई ये ले। इसने कहा ये ले तू भी शेयरिंग कर सब। अब ये सब भाई खुश। इसने बोला कि मैं क्या बेवकूफ दिख रहा हूं तुझे? उसने कहा नहीं नहीं बताइए क्या किया जाए आपके लिए गुरुदेव। इन्होंने कहा जी ऐसा है, मैं आप सभी के साथ शेयरिंग करूंगा, सभी के एक एक इलेक्ट्रॉन के साथ शेयरिंग करूंगा, किसी को कोई तकलीफ नहीं भाई। देखो ये इसको एक इलेक्ट्रॉन दे रहा है, ये भी इसको एक इलेक्ट्रॉन दे रहा है, एक इलेक्ट्रॉन ये इसको दे रहा है, एक इलेक्ट्रॉन इसको दे रहा है। क्या बात समझ में आ रही है? तो ये है इसका Lewis dot structure, sharing of electrons दिखाई जा रही है, ठीक है। इसी चीज को अब हम स्ट्रक्चर फॉर्मूले में देखेंगे। स्ट्रक्चर फॉर्मूला इसका क्या होगा जरा ध्यान दीजिए। ये हो गया जी आपका कार्बन, यहां पर 2 इलेक्ट्रॉन शेयर हो रहे हैं तो सिंगल बॉन्ड, यहां पर भी 2 इलेक्ट्रॉन शेयर हो रहे हैं तो single bond, single bond, single bond. एक कार्बन 4 बॉन्ड्स बना रहा है लेकिन चारों के चारों सिंगल बॉन्ड्स। क्या बात समझ में आ रही है? तो ये कैसा है, कोवेलेंट है और सिंगल बॉन्ड है। इसी चीज को ऐसे देखिए, अगर मॉलिक्यूलर फॉर्मूले की बात करूं तो ये क्या हो जाएगा, C एक कार्बन और हाइड्रोजन 4 है, इसीलिए मीथेन का फॉर्मूला होता है CH4। ये एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है क्योंकि यहां पर कार्बन प्रेजेंट है। क्या बात समझ में आ रही है? आगे बढ़ा जाए, ये देखो ये कुछ इस तरीके से अरेंज होता है, बीच में है जी कार्बन और 4 हाइड्रोजन इसके साथ आपस में कंबाइंड है, ठीक है। आगे बढ़े, H2O, water के बारे में आप लोग बड़े ही अच्छे से वैसे ही जानते हैं, आज थोड़ा और अच्छे से जान लेते हैं। ऑक्सीजन जो है उसकी आउटर मोस्ट शेल में 4 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, सॉरी 6, कार्बन नाम में चल रहा है ना, ठीक है जी, कोई बात नहीं, गलती से मिस्टेक।
इसकी आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं? 6। ठीक है, दो उधर बना लेते हैं। अरे यार हाइड्रोजन है ना साथ में, ये लो जी ऐसे बना दीजिए। ठीक है, कोई ये रूल है क्या? हाँ जी बिल्कुल रूल है। देखो जरा, हाइड्रोजन, भाई ऐसी कोई कंडीशन थी कि भाई इस ऑक्सीजन के पास आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स थे? 6। इसको कितने इलेक्ट्रॉन्स की जरूरत है? इसके पास आए हाइड्रोजन, हाइड्रोजन के पास 1 1 इलेक्ट्रॉन। इसने कहा भाई ऐसा है, मैं क्या आपके एक इलेक्ट्रॉन के साथ शेयरिंग कर लूं? इसने कहा कर लो जी, कोई बात नहीं। ये हो गया जी स्टेबल। और इसने कहा जी मैं भी कर लूं, इसने कहा ये लो जी आप भी कर लो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये भी क्या हो गया स्टेबल, क्योंकि हाइड्रोजन को आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स चाहिए? सिर्फ 2। इसने कहा भाई ऐसा है, मैं भी काफी देर से यहाँ पे बैठा हुआ हूँ, अब तुम्हें क्या लग रहा है मैं तुम्हें देखने के लिए यहाँ बैठा हुआ हूँ? तो उसने कहा नहीं जी, ऐसा करो आप भी शेयरिंग करो। अब जरा देखो मैंने किस तरीके से शेयरिंग की है। मैंने एक सर्कल बनाया है जिसमें हाइड्रोजन के दोनों इलेक्ट्रॉन्स ऑक्सीजन को लिया है और जो अनशेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं उनको लिया है। कुछ बच्चे तो हाइड्रोजन को भी ले लेते हैं साथ में, ऐसे हाइड्रोजन के साथ शेयरिंग नहीं कर रहा, सिर्फ इलेक्ट्रॉन के साथ शेयरिंग हो रही है। क्या बात समझ में आ रही है? तो ये तो हो गया जी आपका शेयरिंग। इसका स्ट्रक्चर फॉर्मूला कैसे बनेगा? ऑक्सीजन सिंगल बॉन्ड यहां पर और सिंगल बॉन्ड यहां पर, और जो इलेक्ट्रॉन्स शेयर नहीं कर रहे हैं उनको नहीं बनाया जाएगा, नॉर्मली छोड़ दिया जाएगा। ठीक है, ये हो गया इसका स्ट्रक्चर फॉर्मूला। और इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या है वो तो आप लोग बचपन से पढ़ते चले आ रहे हो, that is H2O। बात समझ में आ रही है नहीं आ रही है? आगे बढ़े, ये देखो सर आपने तो ऐसे बनाया है, आपने तो ऐसे बनाया, ये तो ऐसे बना हुआ है। हाँ जी बेटा, एक्चुअल जो इसकी ज्योमेट्रिक आप है वो 11th class पढ़ोगे, ज्योमेट्री एक्चुअल में वो दिखने में कैसे होता है। जैसे क्यूबॉइड, जैसे मैं नाम लूंगा आपके दिमाग में आ जाएगा ना, ऐसे लॉन्ग, जैसे मैं स्फेयर बोलूंगा आपके दिमाग में आ जाएगा ना कि राउंड फॉर्म में होगा स्फेयर, वैसे ही मैं वाटर बोलूंगा तो आपको यह समझ में आ जाएगा बीच में ऑक्सीजन होगा और हाइड्रोजन ऐसे बैंड होंगे। इसके बीच में शायद 120, मुझे याद नहीं है क्योंकि मैं 11th 12th में तो पढ़ाता नहीं हूँ, 120 डिग्री का एंगल बनता है, एंगल भी पता चलेगा। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि इसके पास अनशेयर्ड या अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, जिसकी वजह से यहां पर रिपल्शन देखने को मिलता है और ये बैंड हो जाता है। ठीक है, तो इसका मॉलिक्यूल का एक्चुअल में स्ट्रक्चर कुछ ऐसा होता है, बट आपको इतना अभी 10th class में है नहीं, आप सिंपली ऐसे भी बना सकते हो। ठीक है, H2। भाई हाइड्रोजन की वैसे ही मैंने आपको स्टार्टिंग में ही समझा दिया, लेकिन फिर भी एक बार फटाफट फिर से कर लेते हैं। भाई हर एक हाइड्रोजन के पास 2 इलेक्ट्रॉन्स होता है, ये इसके साथ शेयर करेगा, ये इसके साथ शेयर करेगा, कार्बन कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड बनेगा।
Sir hydrogen.
और क्या बोला मैंने, oxygen,
Sir carbon
carbon compound पढ़ा रहा हूँ, वही चल रहा है माइंड में, हाइड्रोजन, ठीक है। और इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या होगा, H2, ठीक है। HCl की बात करते हैं भाई, ये है हाइड्रोजन जिसकी आउटर मोस्ट शेल में 1 इलेक्ट्रॉन है। क्लोरीन जो है उसकी आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, 7। अभी मैंने आपको एक बिजनेस वाला एग्जांपल दिया था, भाई हमें फायदा देखना होता है, फायदा किसके साथ हो रहा है, पैसे से हमें क्या लेना देना, हमारा बिजनेस किसके साथ ग्रो करेगा, वो अपनी जेब से पैसा तो निकाल के दे नहीं देगा आके, बिजनेस जिससे ग्रो कर जाए उस बंदे का ज्यादा फायदा है। तो ये क्या करेगा भैया, इसके साथ रिएक्ट कर जाएगा और ये सॉरी इसके साथ शेयर करेगा और ये इसके साथ शेयर करेगा। ऐसा करने से क्या होगा, हाइड्रोजन और क्लोरीन के बीच में सिंगल बॉन्ड बन जाएगा और इसी को क्या बोलते हैं, HCl, hydrochloric acid, ठीक है। अब देखो जरा, कार्बन टेट्राक्लोराइड, टेट्रा मतलब होता है 4, मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया टेट्रावेलेंट का क्या मतलब है, 4। यहां पर क्या होगा जरा ध्यान दीजिएगा, एक है कार्बन, कार्बन की आउटर मोस्ट शेल में है 4 इलेक्ट्रॉन्स, और हाइड्रोजन वाला भी आपने केस देखा ही था, बिल्कुल वही सेम केस दोबारा से है क्लोरीन, लेकिन क्लोरीन भाई गरीब इंसान नहीं है, क्लोरीन के पास है आउटर मोस्ट शेल में 7 इलेक्ट्रॉन्स, क्लोरीन के पास आउटर है क्या चीज,
7 बनाए।
7 ही तो होते हैं आउटर मोस्ट शेल में, कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, 7 ही होते हैं।
7।
क्लोरीन के आउटर मोस्ट शेल में होते हैं जी 7 इलेक्ट्रॉन्स। अगर ये कार्बन एक इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग करने को तैयार हो जाए तो क्लोरीन के पास कितने इलेक्ट्रॉन्स आ जाएंगे, 8। ये बैलेंस हो जाएगा नहीं हो जाएगा, स्टेबल हो जाएगा नहीं हो जाएगा, क्योंकि आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स हो गए, 8। आपने कॉन्फ़िगरेशन पढ़ी है 9th class में, हर एक एलिमेंट ये चाहता है कि उसकी फर्स्ट शेल में अगर हाइड्रोजन और हीलियम को छोड़ दें, बाकी दुनिया में जितने भी एलिमेंट्स हैं वो ये चाहते हैं कि उसकी आउटर मोस्ट शेल में 8 इलेक्ट्रॉन्स आ जाएं, जिससे उसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन नोबल गैस की तरह हो जाए, ठीक है। इनर्ट गैसेस की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को फॉलो करना चाहते हैं। ये देखिए जरा, ये इसके साथ शेयर करेगा, ये इसके साथ और ये इसके साथ, और ये कार्बन क्या करेगा, इन सभी के इलेक्ट्रॉन्स के साथ शेयरिंग करेगा। कहीं आप क्लोरीन को भी साथ में ले लो, ये क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। अब इसका फॉर्मूला क्या हो गया,
सर सर ये ड्रॉ करना होता है?
हाँ हाँ जी, आपको क्या लग रहा है मैं टाइम पास कर रहा हूँ?
हाँ।
कैसे क्वेश्चन ही ड्रॉ करना होता है बेटा, वही चीज कराई जाएगी जो एग्जाम में आता है। ये तो क्वेश्चन पूछने वाली बात ही नहीं है ना। ये मैं तो सर इतनी देर से ऐसे पढ़ रहा था कि जी बस आप समझाने के लिए बताए जा रहे हो।
4, 4,
ठीक है जी, ये सारे आ गए, ये शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हो गई, ये उसका स्ट्रक्चर फॉर्मूला हो गया और ये उसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला हो गया। क्या बात समझ में आ रही कैसे सिंगल बॉन्ड्स बनते हैं?
Yes sir.
अगर मैं आपसे पूछूं कि number of electron share by each chlorine, तो ईच क्लोरीन कितने इलेक्ट्रॉन शेयर कर रहा है? 1।
1,
कहीं आप सोचो 4। Number of electron shared by carbon 4, shared by
4, 8,
अगर वो आपसे पूछे chlorines,
4, 4,
total number of electron shared by the compound, तो टोटल होंगे 8, 2 2 2 2 8।
8.
Number of covalent bonds 4 है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन शेयर्ड कितने हो जाएंगे उसके डबल, 4 का डबल 8। क्या इतनी बात समझ में आ रही है? ये जरा देखो, अमोनिया, अमोनिया की बात करते हैं भाई। नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर कितना होता है? 7। इसकी आउटर मोशन में कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे? 5। तो भाई 1 2 3 4 5, और इसके आसपास कौन आ सकता है? हाइड्रोजन। यहां पर भी हाइड्रोजन, यहां पर भी हाइड्रोजन। हाइड्रोजन के आउटर मोशन में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं? 1। अब ये क्या करेगा? शेयरिंग। ये हाइड्रोजन इसके साथ शेयरिंग करेगा, ये हाइड्रोजन इसके साथ, और ये हाइड्रोजन इसके साथ। और ये नाइट्रोजन क्या करेगा? इन सारे हाइड्रोजन्स के इलेक्ट्रॉन के साथ शेयरिंग करेगा। ठीक है, अब जरा गिन लो कितने, 5 6 7 8, बल्ले बल्ले मजे आ गए इस तरह। तो NH, अरे यार क्या हो गया, एक एक्स्ट्रा हो गया। अब जरा देखो, नाइट्रोजन, ये एक हाइड्रोजन, ये एक हाइड्रोजन, और ये सिंगल बॉन्ड्स बन गए। ठीक है, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है ऊपरी लिखा हुआ, उसमें कोई दिक्कत ही नहीं। तो इसका स्ट्रक्चर कुछ ऐसा बनता है, और उसकी वजह यह है कि यहां पर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट है। ठीक है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट है। ठीक है, इसको बोलते हैं लोन पेयर, आप लोग 11th class पढ़ोगे। ठीक है, तो इसका स्ट्रक्चर कुछ ऐसा दिखता है, लेकिन अब आपको पता नहीं है इसकी ज्योमेट्री कैसी है, आपको सिंपली ऐसे बना देना। ठीक है, आज बस यहीं तक करेंगे। टाइम कितना हो गया? 44। समझ में आ रही बात या नहीं, किस तरीके से करना है? किसी बच्चे को दुख दुविधा परेशानी?